Hi friends, welcome back to my channel sony's kitchen. दोस्तों, आज मैं फिर से एक और स्नैक की रेसिपी लेकर के आई हूँ आप सबके लिए। आज हम बनाएंगे सुपर क्रिस्पी आलू के lachedaar pakoray. ये पकोड़े खाने में बहुत ही टेस्टी है, बनाने में बहुत इजी है, बच्चों से लेकर बड़े सबको ही पसंद आती है। आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे। साथ में मैं एक ग्रीन चटनी की रेसिपी भी शेयर करूंगी, तो वीडियो को दोस्तों एंड तक देखिए, पसंद आए तो लाइक करें। चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। आलू के lachedaar pakoray बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आलू को छीलकर मैंने पानी में डालकर रखा है ताकि आलू काला ना पड़ जाए। अब हम ये आलू को ग्रेट करेंगे, यानी कि घिस लेंगे। तो यहाँ पे मैं एक ग्रेटर ले रही हूँ जिसका मोटी वाली साइड में इस्तेमाल करते हुए आलू को ग्रेट कर लूँगी। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं ग्रेट करना है। और आलू को इस तरह से लंबाई में पकड़ते हुए ग्रेट करेंगे ताकि इसके जो लच्छे हैं लंबे लंबे निकले। लंबे लंबे लच्छे रहेंगे तो पकोड़े बहुत सुंदर दिखेंगे। इस तरह से तीनों आलू को हमें ग्रेट कर लेनी है। आलू को ग्रेट कर लेने के बाद हम इसे तुरंत ही पानी में डाल देंगे, क्योंकि हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे तो आलू पूरा काला पड़ जाएगा। और आलू में अगर पूरा स्टार्च रहेगा तो भी पकोड़े बहुत ज़्यादा ब्राउन बनते हैं, जो कि अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए एक बार क्या करेंगे, हम आलू को पानी से अच्छे से धो लेंगे। इससे क्या होगा कि आलू का पूरा स्टार्च पानी में आ जाएगा और हमें मिलेगा बहुत ही लच्छेदार खिला खिला सा आलू। यहाँ पे देख सकते हैं पानी एकदम सफ़ेद हो गया है क्योंकि इसमें पूरा आलू का स्टार्च आ गया है। ये पानी को मैंने फेंक कर एक और बार पानी ले लिया है। इस पानी में हम थोड़ी सी नमक डाल देंगे और ये नमक वाले पानी में हमारा लच्छेदार आलू को डालकर पाँच मिनट के लिए रख देंगे ताकि नमक को आलू ऑब्जर्व कर लेगा तो पकोड़े फीके भी नहीं बनेंगे। तो इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं, तब तक चलिए हम चटनी बनाकर तैयार कर लेंगे। चटनी बनाने के लिए एक कटोरी भर कर ले लेंगे धनिया के पत्ते डंठल के समेत। पतले वाले जो नरम डंठल होते हैं इसे ज़रूर डालें, इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर होता है। मोटे वाले जो डंठल होते हैं उसे आप निकाल दें। अब हम इसमें डालेंगे आठ से दस हरी मिर्च। हरी मिर्च मैं जो ले रही हूँ ये ज़्यादा तीखी वाली नहीं है, वैसे भी हम थोड़ा तीखा पसंद करते हैं। आप अगर तीखा कम खाते तो हरी मिर्च की क्वांटिटी को ज़रूर कम कर ले। आठ से दस छोटी वाली लहसुन के कलियाँ मैंने ली है, आप अगर बड़ी वाली लेते हैं तो चार से पाँच काफ़ी होगा। आधा इंच का अदरक मैंने काट कर डाल दिया है, आधी छोटी चम्मच काला नमक, आधी छोटी चम्मच डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर, एक चौथाई कप डाल देंगे फ्रेश दही। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा नमक और डालेंगे। ध्यान रखें हमने काला नमक डाला है तो ज़्यादा ना हो जाए। अब हम इसे पीस करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा बहुत ही टेस्टी सा चटनी रेडी हो गया है। चलिए अब हम पकोड़े बनाते हैं। ये चटनी को आप किसी भी पकोड़े के साथ सर्व कर सकते हैं।
आलू को नमक वाले पानी में रखते हुए पाँच से सात मिनट हो चुका है। अब हम इसमें से आलू को निचोड़ करके निकाल लेंगे। कोशिश करें कि इस आलू में अभी बिल्कुल भी पानी ना रहे। वेजिटेबल्स में अपना ही पानी होता है जो रिलीज़ करते ही है नमक डालने के बाद। अगर हम इसमें अभी पानी रहने देंगे तो बहुत ज़्यादा पानी रिलीज़ करेगा और हमारा बैटर जो है बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। बाइंडिंग के लिए हमें बहुत ज़्यादा आटा डालना पड़ेगा, इसीलिए हम इसको निचोड़ करके निकालेंगे और ध्यान रखेंगे इसमें बिल्कुल भी पानी ना रह जाए। अब इस बोल में हम आलू को ले लेंगे जो हमने निचोड़ करके निकाला है। देखिए इस आलू में अभी पानी बिल्कुल नहीं है, एकदम खिला खिला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा वाला प्याज लंबाई में काट कर। प्याज अगर नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं। साथ ही एक छोटी चम्मच डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। आप अगर लहसुन नहीं खाते तो सिर्फ अदरक भी डाल सकते हैं। दो से तीन हरी मिर्च को बारीक काट करके डाल देंगे। तीखा अपने हिसाब से आप थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर नहीं डाल रही हूँ। आप चाहे तो एक हरी मिर्च और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, उससे क्या होगा, पकौड़े थोड़े ब्राउन बनेंगे। दो बड़े चम्मच चावल का आटा या फिर मैदा डाल दीजिए, या फिर आप घर में जो रोटी बनाने के लिए आटा लाते हैं वो भी डाल सकते हैं। बेस्ट रिजल्ट आपको चावल का आटा या फिर मैदे से मिलेगा। मैं चावल का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ दो बड़े चम्मच। साथ ही हम इसमें डाल देंगे अरारोट दो बड़े चम्मच। अरारोट आपको किसी भी किराने के दुकान में इजीली मिल जाएगा। स्वाद के अनुसार अब हम इसमें नमक डाल देंगे। साथ में थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे। ध्यान रखें हमने आलू को नमक वाले पानी में रखा था तो इससे मैं नमक थोड़ी सी कम ही डाले। चिली फ्लेक्स अगर आप, आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, या फिर आप सूखे लाल मिर्च को ग्राइंड करके चिली फ्लेक्स घर पर बना सकते हैं। तो अब हम इसे एक बार मिलाकर देखते हैं। अगर पकौड़े बनने लायक ही हो जाता है तो हम इसमें और आटा नहीं डालेंगे। तो अभी मुझे लग रहा है कि इसमें थोड़ा सा और चावल का आटा या फिर मैदा डालना पड़ेगा क्योंकि ये बाइंड नहीं हो रही है। तो मैं दो बड़े चम्मच और चावल का आटा इसमें डाल देती हूँ और अच्छे से मिला लेंगे। अभी देखिए ये एकदम आटा जैसा बन गया ना। तो साइड में मैंने तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया था, तेल भी हमारी गर्म हो चुकी है, पकौड़े वाला मिश्रण भी तैयार है। तो चलिए अब हम पकौड़े फ्राई करते हैं। तो ये पकौड़ों को कोई शेप ना दे तो ही बेहतर है। इसको आप अनइवन शेप में ही डाल दीजिए, यानी कि ऐसे उठाकर ऐसे ही तेल में आप डाल दीजिए। उससे क्या होगा, पकौड़े बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। आप अगर शेप देने जाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं बनते हैं। हमेशा अनइवन शेप में पकौड़े क्रिस्पी बनते हैं। चलिए पकौड़े फ्राई करते हैं।
तेल में पकोड़े डालने से पहले एक बार तेल की गर्माहट को ज़रूर चेक कर ले। एकदम धुएंदार गरम तेल में पकोड़े कभी ना डाले, नहीं तो पकोड़े बाहर से एकदम ब्राउन और अंदर से कच्चे रह जाएँगे। या फिर तेल गरम नहीं हुआ है, फ्लेम लो पे है, तब अगर आप पकोड़े डालते हैं, पकोड़े एकदम तेल पी जाते हैं, वो भी अच्छे नहीं लगते हैं। हमेशा मीडियम फ्लेम पे मीडियम गरम तेल में पकोड़े फ्राई करें तो पकोड़े बहुत ही क्रिस्पी और बहुत अच्छे बनते हैं। जब आप पकोड़े तेल में डालते हैं तुरंत ही इसे टच ना करें, एक मिनट के लिए इसे छोड़ दे। जब ये अपने शेप में आ जाएँगे तब हम इसे उलट पुलट करते हुए एकदम अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। आप अगर पकोड़े वाले मिश्रण में लाल मिर्च पाउडर डालते हैं तो पकोड़ों का कलर थोड़ा सा डार्क होगा, क्योंकि मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है तो ये पकोड़ों का कलर एकदम लाइट गोल्डन कलर में होगा, जो कि बहुत ही सुंदर दिखता है। थोड़ी देर फ्राई होने के बाद अभी आप देख सकते हैं पकोड़े में अभी बबल्स कम है, यानी कि अभी हाफ फ्राई हो चुका है। बस थोड़ी देर और फ्राई होने देंगे मीडियम फ्लेम पे, तब ये बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, पकोड़े एकदम क्रिस्पी और अच्छे गोल्डन कलर में फ्राई होकर तैयार हुआ है। पकोड़े दिखने में जितनी सुंदर है उतनी ही क्रिस्पी बनी है। चलिए इसे प्लेट में ले लेते हैं और इसी तरह सारे पकोड़े फ्राई करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हमारा दूसरा बैच pakora भी तैयार हो चुका है। चलिए इसे भी मैं प्लेट में ले लेती हूँ। इसके साथ आप हरी मिर्च ज़रूर फ्राई कर ले। हरी मिर्च में चीरा लगाकर फ्राई करें ताकि ये स्प्लटर ना करे। लीजिए दोस्तों, तैयार है बहुत ही टेस्टी सुपर क्रिस्पी आलू के lachedaar pakoray. इसके साथ जो चटनी हमने बनाई है, ये जो कॉम्बिनेशन है बहुत बढ़िया है। आपको एक बार इसे ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। बारिश की सीज़न बस जाने ही वाली है, उससे पहले रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएँ आपको रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए यार अपने दोस्त और सगे संबंधियों के साथ। अभी तक अगर आपने वीडियो देख ही लिया है तो आगे इसकी क्रिस्पीनेस भी देख ले।
हाँ हाँ क्रिस्पीनेस की साउंड ज़रूर सुन ले, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन तो क्लिक कर ले। चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.